नमस्कार दोस्तों, कोईक इंस्पायर योटूब चैनल में आप सभी का हादिक स्वागत है दोस्तों जिस इस्तरी में होते हैं ये तीन गुड उसका पती रहता है हमेशा धनबान जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसी इस्तरी के बारे में बताएंगे जिसमें तीन गुड ये पाए जाते हैं तो उसका पती हमेशा ही धनबान रहता है कौँ सी हैं बो तीन गुड वाली इस्तरी आईए इस वीडियो के मांद्यम से जानते हैं लेकिन सबसे पहले कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं और रोजाना इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर रोज नए वीडियो आप आसानी से देख सकें आप चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों इसमें कोई शक नहीं है कि जब किसी लड़की की शादी होती है तब शादी के बाद उसका भाग और भविश्य अपने पती के साथ जुड़ जाता है जी हाँ इसका मतलब ये है कि शादी के बाद पत्नी जो भी कारे करती है या जो भी कहती है उसका अच्छा या बुरा परभाव पती के जीबन पर भी पढ़ता है यानि अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो शादी के बाद लड़की का जीवन अपने पती के साथ जुड़ जाता है वैसे भी शादी बोरिस्ता है जो दो लोगों को आपस में जोड़ता है ऐसे में अगर किसी एक के जीवन में कुछ अच्छा या बुरा होता है तो उसका असर दूसरे के जीवन पर भी जरूर पड़ता है दोस्तों वहराल कुछ इस्तरियां तो ऐसी होती है जो शादी के बाद अपने पती के लिए सवबहाग गले कर आती है वहीं कुछ ऐसी भी होती है जो अपने पती का जीवन दुखदाई बना देती है आपको बता दें कि जो इस्तरियां अपने पती के जीवन में सवभाग गिलाती हैं उन्हें भागशाली पतनी कहा जाता है गवर्तलव है कि इस दुनिया में अगर गुडवान इस्तरियां मौजूद हैं तो वहीं दूसरी तरफ यहां कुछ इस्तरियां ऐसी भी हैं जो अब गुड़ों से भरपूर होती हैं ऐसी इस्तरियां अपने पती के जीवन में केबल दुख और पीड़ा ही लाती हैं हाला कि कुछ पत्नियां ऐसी भी होती हैं जो अपने पती का भाग पूरी तरह से बदल कर रख देती हैं और उन्हें रंक से राजा बना देती हैं दोस्तों आज हम आपको उन गुड़ों के बारे में बताएंगे जो अगर किसी इस्तरी में हो तो उसके पती का भाग चमकने से कोई भी रोक नहीं सकता जी हाँ जिस इस्त्री में ये गुड़ पाये जाते हैं उसके पती को जीमन में ज्यादा मिहनत करने की भी जरूरत नहीं पड़ते इसका मतलब यह है कि अगर आपकी पत्नी में ये सारे गुड़ मौजूद हैं तो आपकी किस्मत भी चमक सकती है तो चली हम आपको इन गुड़ों के बारे में बिस्तार से बताते हैं नमबर एक दोस्तों कहते हैं कि जो इस्त्री सच्चे मन से और सच्ची सरद्धा से भगवान की पूजा करती है उसका पती हमेशा धनबान रहता है बैसे भी अगर भगवान की सच्ची मन से अराधना की जाए तो उस घर में लक्षमी का बास जरूर होता है इसके अलावा इससे घर का बातावरण भी अच्छा होता है नमबर दो बता दें कि ऐसी इस्तरीयों पर लक्षमी जी खुद अपनी करपा बरसाती हैं जी हाँ इनके पती पर भी पैसों की बरसात होती रहती है दोस्तों गवर तलव है कि जो इस्तरी किसी गरीब को खाली हाथ बापिस नहीं जाने देती और दान में कुछ न कुछ देती है उसी इस्तरी का घर हमेशा धन और धन्य से भरा रहता है वैसे भी कहते हैं कि ना कि अगर किसी गरीब को दान दिया जाए तो मातारानी आप की जोली खुद वाखुद भर देती हैं यहां तक कि जिस घर में ऐसी इस्तरीया होती हैं उनके घर कभी गरीबी दस्तक नहीं देती और उनके पती को खूब धनलाब भी होता है दोस्तों वहरहाल अगर आपकी पतनी में भी ये सारे गुण मौजूद हैं तो आप बास्तम में बेहत भागशाली हैं तो दोस्तों यही वो तीन गुणों वाली ऐसी महिलाएं हैं जो कि अपने पती के भाग को चमका देती हैं अगर आपकी लाइफ में भी कोई ऐसी लड़की है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में फेस्बुक और बाटसे पर भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर रोज नए वीडियो आप आसानी से देख सकें फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत